हलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी चैनल सुमन कीचन हिंदी में और फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ में शेर कर रही हूं आज हम बनाने वाले हैं यहां पटक्डू की सबजी और कद्डू की सबजी पिल्कुल सिंपल मसालों से बनाएंगे हम यहां पर और जो तेस्ट होगा उसका वो काफी बढ़िया आने वाला है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो कद्दू की सब्जी बनाने के लिए यहां पर दिखिए मैंने कद्दू लिया है और यह कद्दू है करीब 500 ग्राम और सबसे पहले कद्दू को आप मार्केट से लाके पानी से अच्छे से वाश कर लें क्योंकि अभी बारिश का मौसम है तो बारिश की मौसम में सब्जी को एक बार कटिंग करने से पहले वाश कर लें यहां पर रिखिए पहले मैंने इसको लाके अच्छे से वाश कर लिया है और जब भी आप मार्केट से कद्दू खरीदते हैं तो इसका छिलका होता है पीछे का इसका इसका ग्रिन पार्ट का होना जाइए क्यूंकि यह जो छिलका होता है यहां पहलखा सा यह साटा है और यहां पे मैं चिलका नहीं अटाएंगें कड्दू में से उर छिलके समय प्रीट की कट्डिंग कर लेंगे friendly जब भी आप कद्दू की cutting करते हैं तो दूसरी चीज ये ध्यान रखें कि कद्दू को हमेशा मोटे साइज में cut करें ताकि कद्दू आपका जल्दी से melt नहीं होगा और सबजी दिखने में काफी अच्छी लगेगी तो यह मैंने यहां पर cutting करके पानी में add कर दिया है कद्द तेल और यहां पर जीरे का अजवाइन का सौंप का किसी का भी तड़का नहीं लगता है कद्दू की सब्जी में मैथी का तड़का लगा रहे हैं तो half टेबले स्पून मैथी add करिए साथ ही यहां पर कद्दू add कर देंगे इसमें और इसको कद्दू को कासिफल भी कहते हैं और आप इसको और किस भाषा में क्या जानते हैं तो मुझे कॉमेंट्स होक से कॉमेंट्स करके जरू बताना यहां पर अभी इसको हम 30 सेकंड के लिए तेल में अच्छे से फ्राय कर लेते हैं और आप जब भी सब्जी को बनाते हैं तो मैं आपको एक बार फिर से बता देत और इहां पर इच्छे में इसको निरू मिक्स कर लेंग campe कर दो को पकाने के लिए मैं यहां पर करीब इसमें आड़ कर रही हूं आदा कप पानी तो सिर्फ कद्दू को पकाने जितना पानी याट करेंगे इसके अंदर हम और पानी मिक्स कर लिया इसमें और अभी इसको हम कवर करके रख देते हैं एक से दो मिनिट के लिए मीडियम ल चुका है तेल बड़ी असा सेपरेट हो चुका है और ग्रेवी सी दिख रही है सब्जी के अंदर तो यहां पर इसके अंदर एड़ करेंगे हम हाफ टेबल स्पून अमचूर आप इसके चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर आप केरी का यूज़ भी कर सकत सब्जी में जिससे काफी बड़िया टेस्ट आता है तो यहां पर देखिए मेरे पास ही कसूरी मेती है जिसको मैंने रोस्ट किया है और कसूरी मेती हमेशा रोस्ट करके ही सब्जी में एड़ करें उसी से इसमें खुशबू आती है तो यह दिकी करश करके इस तरह से कसूर करिर सक्की मलब करने के बाद आपको सभी बिल्कुल इस तरह से लगए बिल्कुल हल्वाई की तरह ayahe कारई vraa करते हैं यहां पर इखती क कद्डू गल छुका है हमारा तयार है ग्रेवी वाली यहां पर कद्डू की संब़ी और नारी अरं आधिट पर रहाओ पहोती लाजवा बनने वाली है तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इस फ्रेंट वीडियो लाइक जरूर कर दिया करें आप बारी कर्टी भी हरिपत्ति एड़ करती है यहाँ पर इस तरीके से मैंने और सब्जी करीब करें ने चैनल सप्राइब कर लें घंटी बटन आप जरू दबा दें friends अगली notification पाने के लिए तापकि आपको मेरी अगली next वीडियो recipe की notification पहले से मिलती रहे और यहां पर यह कद्दू की सब्जी बनके तयार है बस इसको अभी हम सरू कर लेते हैं प्रेट के अंदर तो देखिए color tester काफी बढ़िया है जिस तरह से हलवाई style कद्दू की सब्जी होती है बिलकुल उसी तरह से मैंने यहां पर यहां प कॉमेंट्स उसमें कॉमेंट्स करके जरूर बताना है तो चलिए फ्रेंट्स मिलते हैं आपसे अगली नेक्स वीडियो recipe में